Himachal Pradesh की राजधानी शिमला में कार बैटरी चोर गिरोह का भंडाफोड़ हुआ है। शिमला पुलिस ने इस गिरोह के चार सदस्यों को गिरफ्तार किया है। चोरों ने एक फरवरी को शिमला के लॉन्गवुड इलाके के नजदीक गाड़ियों की बैटरी चोरी की थी। इसके बाद पुलिस ने स्थानीय लोगों की शिकायत पर मामले की तफ्तीश शुरू की। पुलिस ने 12 घंटे में ही चोरों को गिरफ्तार कर लिया और उनके बयान के आधार पर हरियाणा जाकर दबिश दी। शिमला पुलिस के एएसपी सुनील नेगी ने बताया कि लक्कड़ बाजार के रहने वाले राकेश की शिकायत पर पुलिस ने मामले की तफ्तीश शुरू की। मामले की जांच के लिए स्पेशल टीम का गठन किया गया। पुलिस के पास चोरों के बारे में कोई सुराग उपलब्ध नहीं था। इसके बाद पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर मामले की तफ्तीश शुरू की। 12 घंटे में चोरों को गिरफ्तार करने के बाद पुलिस ने बयान के आधार पर हरियाणा में जाकर छापेमारी की। इन चोरों ने हरियाणा में जाकर ही बैटरी बेची थी। पुलिस ने यहां से कार की 28 बैटरी बरामद की है। पुलिस की ओर से गिरफ्तार किए गए चोर मशोवरा और चलोठी के रहने वाले हैं। इसमें दो आरोपी मूल रूप से हरियाणा से भी संबंध रखते हैं। पुलिस 28 बैटरी बरामद करने को अपनी बड़ी कामयाबी बता रही है।
हाँ ये कार बैटरी गिरोह हमने पकड़ा है। इसमें पाँच लोगों को हमने गिरफ्तार किया है, जिसमें से दो व्यक्ति हमारे स्थानीय हैं और दो हरियाणा के हैं मूलतः, लेकिन ये शिमला में रहते हैं फ़िलहाल। और एक व्यक्ति जो है, जहाँ पर इन्होंने जो ये बैटरीज जो है हमारे 28 बैटरीज हमने अभी तक रिकवर की है तो 28 बैटरीज जो हमने हरियाणा के जो बिटना जगह है, यहाँ से हमने रिकवर की है। ये दो तारीख को घटना हुई थी, हमें सूचना मिली थी। राकेश हैं केल्टी निवासी, तो उन्होंने उनके गा, गाड़ी की बैटरी चोरी हुई थी और उसके साथ जो है छः सात लोगों की और लोगों की बैटरियाँ वहाँ से एक तारीख को चोरी हुई थी। तो इस पर हमने प्राथमिकी दर्ज करके हमने अन्वेषण शुरू किया और हमने बिल्कुल इसमें त्वरित कार्रवाई करते हुए हमारी टीम ने जो है इसमें क्विकली जो है हम उसके शिकायत पत्र प्राप्त होने के बारह घंटे के भीतर ही हमने इनको ढूंढ निकाला चारों लोगों को। और जबकि हमारे पास वैसे कोई क्लूज़ भी नहीं थी, लेकिन हमने सीसीटीवी और अन्य इनपुट्स के माध्यम से इनको हमने गिरफ़्तार किया पहले चारों जो चोर थे और इनसे वाहन भी इनको हमने जो इनका वाहन प्रयुक्त किया है इसमें घटना के लिए, घटना को अंजाम देने के लिए, तो उसको भी हमने रिकवर कर लिया है। और जो ये इन्होंने बताया कि जब इनकी अरेस्ट डाली हमने तो इन्होंने बताया कि ये जो बैटरीज़ हैं ये हरियाणा में बेची है, तो हमने शीघ्र हरियाणा में टीम भेज करके वहाँ से ये 28 बैटरीज़ हमने रिकवर की हैं।
सर कितने लोग हैं और कहाँ कहाँ के हैं?
हाँ, ये जैसा मैंने बताया आपको, ये पांच लोग हैं। चार लोग तो जो ये चोरी में संलिप्त थे, इनमें से दो स्थानीय हैं, एक इधर दुर्गापुर ढली का रहने वाला है और दूसरा मशोबरा का रहने वाला है, मशोबरा क्षेत्र का, और इसमें दो मूलतः हरियाणा के रहने वाले हैं और लेकिन ये यहाँ पे चलौंठी में रहते हैं। और एक जो पांचवा व्यक्ति है जिसने ये बैटरीज खरीदी थी वो आ, आ, हरियाणा का है रहने वाला। जी।
हिमाचल प्लस न्यूज के लिए शिमला से पुष्पेंद्र चौधरी की रिपोर्ट।